BJP प्रदेश कार्यालय में बृजलाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर विपक्षी दलों और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि सपा सरकार में गुंडे माफियाओं और आतंकवादियों को संरक्षण दिया जाता है और योगी सरकार में इन पर बुलडोजर चलाया जाता है। वे महबूबा मुफ्ती पर तीखा प्रहार करते हुए नज़र आए। साथ ही इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में BJP के प्रदेश उपाध्यक्ष और ज्वाइनिंग कमेटी के सदस्य दयाशंकर सिंह और मंत्री मोहन सिंह राजा ने बसपा के दो नेताओं समेत कई कार्यकर्ताओं को BJP की सदस्यता ग्रहण कराई। बृजलाल सिंह ने अखिलेश यादव पर तीखा हमला करते हुए कहा कि सपा सरकार में अपराधियों और गुंडा माफियाओं को संरक्षण दिया गया। इतना ही नहीं, इसी सरकार के दौरान पंद्रह आतंकवादियों पर से मुकदमे भी वापस किए गए, जिससे साफ़ ज़ाहिर होता है कि समाजवादी पार्टी हमेशा से गुंडे माफियाओं और आतंकवादियों को संरक्षण देती रही है। बृजलाल यही नहीं रुके, उन्होंने अखिलेश यादव और उनकी सरकार पर एक के बाद कई हमले किए और आरोपों की झड़ी लगा दी। उन्होंने कहा कि इनकी सरकार में पलायन होता है, दंगे होते हैं और दलित शोषित वंचितों का शोषण होता है। सपा सरकार में दलित समाज से आने वाले अधिकारियों को किनारे लगा दिया जाता है और एक विशेष वर्ग के लोगों को अच्छी जगह पोस्टिंग दी जाती है। बृजलाल ने कहा, महबूबा मुफ्ती का सीधा समर्थन पाकिस्तान को रहता है, ये कौन नहीं जानता। आतंकवादियों को समर्थन करने वाले परेशान हैं। आज मोदी और योगी के खिलाफ एक इंटरनेशनल साजिश हो रही है और इस साजिश में समाजवादी पार्टी भी शामिल है। मोदी और योगी के राज में आतंकी साठगांठ सफल नहीं होगा, इसलिए आतंकियों और गुंडों माफियाओं को संरक्षण देने वाले परेशान हैं। आज बसपा छोड़कर दो नेताओं ने अपने कई समर्थकों के साथ भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली। जिन बसपा के नेताओं ने BJP की सदस्यता ली, उनमें बसपा के महेश पाल और अनिल सिंह कुरील शामिल हैं। इन दोनों नेताओं के साथ दर्जनों कार्यकर्ताओं ने भी भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। बता दें कि योगी सरकार के मंत्री मोहसिन रजा ने कहा कि लगातार भारतीय जनता पार्टी का कुनबा बढ़ रहा है, जिसको लेकर विपक्ष हैरान और परेशान है। भारतीय जनता पार्टी किसी को जबरन अपनी पार्टी में शामिल नहीं कर रही है, ना ही कोई लालच दे रही है। लोग अपनी इच्छा अनुसार बिना लालच के भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी जनहित में काम करती है। सभी धर्म और सभी मज़हब के लोगों का सम्मान सिर्फ़ भारतीय जनता पार्टी में ही सुरक्षित है। इस खबर में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए हमारा चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।